तोरपा पूर्वी पंचायत भवन में शुक्रवार को मुखिया संघ की बैठक विनीता नाग की अध्यक्षता में हुई, जिसमें प्रखंड के सभी 16 पंचायतों के मुखिया शामिल हुए। बैठक में पंचायत के समग्र विकास को लेकर चर्चा की गई। कहा गया कि सभी मुखिया आपसी तालमेल बनाकर गांव के विकास के लिए काम करेंगे। तोरपा प्रखंड के सुदूरवर्ती गोपला जिलिंगबुरु गांव में जल जीवन मिशन के तहत पुराने चापाकल से कनेक्शन देने का ग्रामीणों ने विरोध किया है। शुक्रवार को उपप्रमुख संतोष कर, मुखिया प्रदीप गुडिया पानी की समस्या को लेकर ग्रामीणों से मिलने गांव पहुंचे थे। ग्रामीणों ने कहा कि जल जीवन मिशन के तहत पुराने चापाकल से कनेक्शन देने से पानी की समस्या और बढ़ जाएगी। पुराने चापाकल पर ही पीने के पानी के लिए गांव के लोग आश्रित हैं। कर्रा के जरियागढ़ में झारखंड सरकार के ऐतिहासिक फैसले 1932 खतियान, ओबीसी आरक्षण, आंगनबाड़ी सेविका का मानदेय बढ़ाने के संबंध में शुक्रवार को जुलूस निकाला गया, जिसका नेतृत्व झामुमो के मीडिया प्रभारी राहुल केसरी ने की। जुलूस में जरियागढ़ थाना अंतर्गत सभी पंचायत के झामुमो कार्यकर्ता, झारखंड मुक्ति मोर्चा के पदाधिकारी और ग्रामीण जनता उपस्थित रहे। प्रखंड के शिव मंदिर प्रांगण में सार्वजनिक दुर्गा पूजा समिति कर्रा शिवालय की एक बैठक सुदामा प्रसाद की अध्यक्षता में की गई। बैठक में पिछले वर्ष का लेखा जोखा किया गया। इस वर्ष भी दुर्गा पूजा को धूमधाम के साथ मनाने को लेकर विचार विमर्श किया गया। पूजा को शांति और सौहार्दपूर्ण तरीके से मनाने को लेकर एक कमेटी का गठन किया गया। ग्रामीण महिलाओं के सामाजिक और आर्थिक विकास की दिशा में उन्हें उचित प्रशिक्षण कार्यक्रमों से जोड़ना सफल हो रहा है। महिलाएं प्रशिक्षित होकर पूरे गांव के विकास में अहम भूमिका निभा रही हैं। जिले की ग्रामीण महिलाएं वित्तीय समावेशन की ओर अग्रसर हैं। बैंक सखी के रूप में कार्य कर और उचित प्रशिक्षण प्राप्त कर जिले के सुरुंदा ग्राम की बिरानी टूटी आत्मविश्वास के साथ अपनी उज्जवल भविष्य की दिशा में अग्रसर हैं। उपायुक्त के निर्देशानुसार जिला अंतर्गत मिशन मोड में मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम का सफल संचालन किया जा रहा है। शुक्रवार को सदर अस्पताल एवं राज्य स्तरीय एमडीए टीम के द्वारा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय एवं संत जॉन विद्यालय मुरहू में कार्यक्रम चलाया गया। मुरहू प्रखंड सभागार में प्रखंड बाल विकास पदाधिकारी, प्रखंड पशुपालन पदाधिकारी एवं जल जीवन मिशन के जिला समन्वयक के द्वारा 2 अक्टूबर तक चलने वाली स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। इस कार्यक्रम में जल सहिया को प्रत्येक दिन की जाने वाली गतिविधियां करने की निर्देश दिया गया, जिसमें सूखा, गीला, प्लास्टिक, कपड़ा प्रबंधन पर अपने अपने ग्रामों में कार्य करना है। झालसा रांची के निर्देश के आलोक में व्यवहार न्यायालय के प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह डालसा अध्यक्ष सत्य प्रकाश के मार्गदर्शन में आयोजित पांच दिवसीय स्पेशल मीडिएशन ड्राइव का शुक्रवार समापन हुआ।
इस मीडिएशन ड्राइव के तहत मध्यस्थता केंद्र व्यवहार न्यायालय, खूंटी में मोटर वाहन दुर्घटना एवं चेक बाउंस विवाद संबंधित सात वादों का सुलह समझौता कराया गया। विश्व हिंदू परिषद ने असामाजिक तत्वों द्वारा पड़गांव राम जानकी मंदिर परिसर को बंद कर पूजा पाठ को अवरुद्ध करने के मामले को लेकर राज्यपाल को पत्र लिखा है, जिसमें कहा गया है कि खूंटी जिला के कर्रा प्रखंड अंतर्गत पड़गांव में स्थित हनुमान मंदिर परिसर को असामाजिक तत्वों द्वारा तालाबंदी कर मंदिर के परिसर के भूमि को गैरकानूनी रूप से हथियाने का प्रयास किया जा रहा है, जबकि यह मंदिर एवं भूमि राम जानकी देवस्थल के नाम से सरकारी कागजात में भी अंकित है। अड़की थाना क्षेत्र के सिंजुड़ी गांव के एक नाबालिग बच्चे को दो मानव तस्करों ने दो साल पहले दिल्ली में बेच दिया है। पिछले दो सालों से पिता अपने नाबालिग बेटे को वापस लाने की गुहार मानव तस्कर बंदगांव के टुपुदंग निवासी केनिरा चुटिया पुर्ती और अड़की के इच्चाकुटी निवासी जेसन मुंडा से कर रहा है, लेकिन वे पिता की बातें नहीं सुन रहे। अब बेटे को वापस लाने की जब वे बात करते हैं तो मानव तस्कर उन्हें धमकी भी देने लगे हैं। तब थक हार कर बच्चे के पिता ने खूंटी के एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट थाने में केस दर्ज कर अपने बेटे को दिल्ली से वापस लाने की गुहार लगाई है। एल्बर्ट इक्का क्लब दुर्गा पूजा समिति, तोरपा रोड, बद्री चौक इस वर्ष श्रद्धा और भक्ति के साथ दुर्गोत्सव की तैयारी में जुटा है। दो वर्ष कोरोना के भय से मुक्त होकर समिति के सभी सदस्य पूजा की तैयारी में जुटे गए हैं। पहली बार वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में मंदिर में पूजा की शुरुआत की गई थी, जो परंपरा आज भी निभाई जा रही है। समिति के सदस्यों ने बताया कि अल्बर्ट इक्का क्लब दुर्गा पूजा समिति बद्री चौक का पुनर्गठन किया गया है। मुरहू थाना क्षेत्र के ईठे गांव में बुधवार की रात अज्ञात चोरों ने जगेश्वर मिश्रा की दुकान से ढेर सारे सामान चुरा ले गए। चोरों ने दुकान से रिफाइंड तेल, साबुन, आटा समेत अन्य सामान, नकद लगभग तीस हजार रुपए के अलावा दुकान में रखे जेवरों में चांदी का कड़ा, करधनी समेत कुछ आवश्यक कागजात चोरों ने चुरा लिया है। जिला पुलिस ऑफिस के सभागार में शुक्रवार को मासिक अपराध गोष्ठी हुई, जिसमें एसपी अमन कुमार ने विभिन्न थानों में पड़े लावारिश वाहनों की सभी प्रक्रियाओं को पूरी करते हुए नीलामी करने का निर्देश दिया। इसके साथ ही उन्होंने थाने के मालखाना में रखे वैसे कांडों के अफीम और डोडा का डिस्पोजल करने का निर्देश दिया, जिन कांडों का निष्पादन न्यायालय द्वारा कर दिया गया है। शहर में कई वर्षों के बाद एक बार फिर मेला लगाकर रुपए और जेवर चुराने का ट्रेंड सामने आया है। शुक्रवार को खूंटी में साप्ताहिक हाट था। हाट परिसर से सटे एसएस स्कूल के सामने बने मार्केट कॉम्प्लेक्स के पास से जेवर व्यवसायी की स्कूटी में रखे लगभग सात लाख रुपए मूल्य के गहनों की चोरी हो गई। शहर के बीचों बीच स्थित बैंक ऑफ इंडिया के मेन रोड शाखा से पचास हजार रुपए की निकासी कर सीढ़ियां उतर रही वृद्धा ग्रेस सुरीन के हैंडबैग को ब्लेड से काटकर अज्ञात चारों ने सारे रुपए चुरा लिए।
जब उन्हें इसकी जानकारी हुई, तब उन्होंने खूंटी थाने में एक केस दर्ज कराया, जिसमें ग्रेस सुरीन ने कहा है कि बैंक मैनेजर द्वारा सीढ़ियों के पास सीसीटीवी नहीं लगवाए गए हैं। अगर सीसीटीवी होता तो शायद उनके पचास हजार रुपए की चोरी नहीं होती। बताया गया कि बैंक में उस वक्त सिक्योरिटी गार्ड भी नहीं था।
खूंटी जिले की सभी खबरों के लिए हमसे जुड़े। Please like, share and subscribe our channel.